यकीन मानिए कच्चे केले की ये रेसिपी आपने कभी नहीं बनाई होगी। अगर एक बार इस रेसिपी को आपने बना लिया तो हमेशा आप इसी तरह कच्चे केले का यूज कर पाएंगे और इसे हमेशा आप हफ्ते में चार दिन बना के खाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं बहुत ही testi Kacche Kele की बहुत ही अमेजिंग रेसिपी, बहुत ही kam Tel Mein बनने वाली ये रेसिपी। तो सबसे पहले आपको केले लेने हैं कच्चे वाले और इसे धो के साफ करके अच्छी तरह से आपको लेने हैं। ये देखिए धो के अच्छी तरह से मैंने साफ कर लिया है और केले का साइज बड़ा है, मैं दो यूज करने वाली हूँ। तो दोनों को क्या करना है, सबसे पहले इसे पीलर से छील लेना है। जितने भी ऊपर के लेयर है ना सभी को आपको अच्छी तरह से छील लेना है। और ये देखिए मैंने अच्छी तरह से छील के तैयार कर लिया है। ये देखिए पीलर को अच्छी तरह से छील के मैंने एक केले को तैयार कर लिया है और इसी तरह मैंने दोनों केले को अच्छी तरह से छील दिया। थोड़े थोड़े सफ़ेद वाले पार्ट्स दिखने चाहिए तभी ये इसका अच्छा सा टेस्ट आता है। हरा हरा पार्ट्स है तो एक बार और अच्छी तरह से लेयर से आप छील के हटा सकते हैं। तो दोनों केलों को मैंने अच्छी तरह से छील के रख लिया है। ये देखिए दोनों केले मैंने अच्छे से छील लिए हैं। अब चलिए आगे का प्रोसेस करते हैं, वो भी सिंपल तरीके से। तो मैंने इसमें दो केले का इस्तेमाल किए हैं, आप चाहे तो चार केले का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, आपकी जितनी मर्जी है, जितना चाहे ये नाश्ता बना सकते हैं। तो सबसे पहले आपको तेज़ धार वाले चाकू लेने हैं और इसके जो ऊपर के लेयर है ना, ऊपर के लेयर थोड़े से मुंदी इसके काट देने हैं। ये देखिए ऊपर के जो पोर्शन है थोड़ा थोड़ा आपको काट देना है ताकि ये सफ़ेद भाग जब तक दिख ना जाए तब तक आपको अच्छी तरह से कट करके तैयार कर लेने हैं। फिर दोनों केलों को आपको बहुत ही अच्छी तरह से कद्दूकस करने हैं। कद्दूकस आपको मोटे साइड से करने हैं ताकि इसकी जो, ताकि जैसे ही केले का एक पीस मुंह में पड़े तो अच्छा सा टेस्ट आ सके। और ये देखिए दोनों केलों को मैंने अच्छी तरह से कद्दूकस कर लिया है। और हाँ दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर करें इसी तरह की वीडियो देखने के लिए। और बहुत बहुत सभी दोस्तों का धन्यवाद जिसने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया और मेरे व्यू बढ़ाने के लिए। और इसी तरह की वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल पर बने रहें। और ये वीडियो अगर पसंद आती है तो एक लाइक अभी ही कर सकते हैं। और इस वीडियो की मैं शॉर्ट रेसिपी भी डाल सकती हूँ और जब भी आपको बनाने का मन हो आराम से शॉर्ट रेसिपी देखें और तुरंत ही उस रेसिपी को जाके बना सकते हैं। तो ये देखिए दोनों केलों को मैंने अच्छी तरह से कद्दूकस कर लिया है। अब मैं निकालने वाली हूँ एक इसे कटोरी में। अब कटोरी में निकालने के बाद अब चलिए आगे की तैयारी कैसे करना है, इसे कैसे और भी testi बनाना है, अब वो तरीका आप देख सकते हैं। तो ये दोनों केले को मैंने निकाल लिया है। उसके बाद मैंने भुने हुए धनिया और जीरा के जो बीज होते हैं ना, और थोड़ा सा कलौंजी था, मैंने उसे अच्छी तरह से एक चम्मच के करीब डाला है और थोड़ा सा मैंने डाला है क्रश करके अजवाइन। ये बहुत ही kam Tel Mein बनने वाली रेसिपी है। और उसके बाद मैंने डाला है स्वाद अनुसार नमक और उसके बाद मैंने डाला है हरी मिर्च और आपके पास धनिया पत्ती है तो डाल सकते हैं। और बारीक देखिए मैंने प्याज के लच्छे में काट दिया है। दो बारीक प्याज मैंने लिए थे, दो प्याज को मैंने अच्छी तरह से बिल्कुल ही बारीक बारीक पतला रेसे में लच्छेदार आपको काट लेने हैं। और उसे क्या करना है, ये देखिए मेरे केले के जो रेसिपी है वो ज़्यादा हो गई थी तो मैंने बड़े बर्तन का यूज किया है। और इसे और भी testi बनाने के लिए मैं यूज कर रही हूँ इसमें, ये देखिए मैंने यूज किया है गरम मसाला का पाउडर, इससे इसका टेस्ट है ना वो काफ़ी बढ़ जाएगा। और सभी को आपको मिक्स कर लेना है बहुत ही कम मसाले में और बहुत ही कम मेहनत में ये रेसिपी बनके आपकी बहुत ही जल्दी तैयार हो जाएगी। और अगर चिप्स अगर केले के आपने कई बार खाए होंगे, सब्जियां आपने कई बार खाई होगी, लेकिन ये बिल्कुल ही अलग सी रेसिपी है और काफ़ी testi भी लगेगी। और ये देखिए सभी को आपको हाथों से अच्छी तरह से मसाले हैं ना अच्छी तरह से कोट हो जाना चाहिए, अच्छी तरह से आपको मिक्स करना है। और प्याज के जो रेसे बड़े बड़े हैं उसे आपको थोड़ा थोड़ा छोटा करना है। उसके बाद आपको लेने हैं दो चम्मच बेसन।
बेसन की मात्रा बहुत ही कम रखनी है, सिर्फ बाइंडिंग के लिए हम लोग ले रहे हैं ताकि ये अच्छी तरह से शेप में ला सके, इसीलिए बेसन की मात्रा आपको थोड़े से कम लेनी है। नहीं तो जितना एक्स्ट्रा पानी है ना केले में, अगर हल्का सा लेस लेस भी होता है तो वो बिल्कुल ही बेसन अच्छी तरह से एब्सॉर्ब कर लेता है, इसीलिए आपको हल्का सा बेसन डालना ज़रूरी है। फिर हाथों को थोड़ा सा आपको गीला करना है और इसके पोर्शन लेने हैं और ज़्यादा दबा दबा के नहीं करना है, बिल्कुल हल्के हाथों से बिल्कुल धीरे धीरे इसका क्या करना है, गोले बना लेने हैं। गोले आप अपने हिसाब से बना सकते हैं, अगर छोटे छोटे बनाएंगे तो आप जल्दी बनेंगे और थोड़े से बड़े बनाएंगे तो इसे पकने में थोड़ा सा टाइम लगाएगा। अब मैं ले रही हूँ इसमें अप्पम मेकर और इसमें मैंने कितना थोड़ा सा तेल डाला है आप देख सकते हैं। बहुत ही अच्छी ये रेसिपी बनने वाली है अप्पम मेकर में, वो भी बहुत ही कम तेल से। अगर आपके पास अप्पम मेकर नहीं है तो आप कढ़ाई में भी अच्छी तरह से तेल डाल के इसे आप फ्राई कर सकते हैं और अप्पम मेकर में अगर बनाएंगे तो बहुत ही कम तेल इसमें सोखने वाले हैं। तो एक साइड जैसे ही सिक जाए उसके बाद आपको हल्का सा तेल डाल देना है और गैस की फ्लेम बिल्कुल ही लो रखनी है ताकि ये अंदर तक पक सके और बहुत ही क्रिस्पी नाश्ता हमारा तैयार हो सके। तो बिल्कुल ही अलग सी रेसिपी है, अगर कभी आपने नहीं ट्राई किए हैं ये केले की डिश तो ज़रूर बना के देखिए। इसमें प्याज का जो कॉम्बिनेशन है ना, इससे इसका टेस्ट काफ़ी बढ़ जाता है और इसे आप चाय के साथ या फिर आप जब भी आपका छोटी मोटी भूख सताए ना तो आराम से ये हेल्दी नाश्ता केले वाला आप खा सकते हैं। तो बस इसी तरह आपको उलट पुलट के अच्छी तरह से इसे सेक लेना है क्रिस्पी होने तक। तो लीजिए मेरा केले के नाश्ता ये तैयार हो चुका है।